सूर्यवंशम फिल्म तो आपने देखी ही होगी। टीवी पे सबसे ज़्यादा दिखने वाला पसंदीदा फिल्मों में से एक है, क्योंकि हर हफ्ते में एक दिन ये फिल्म आपको टीवी पे दिखी जाएगी। इसमें दिखाया गया है कि किस तरह हीरालाल अपनी पत्नी को पढ़ाता है और उसकी पत्नी एक उच्च पद हासिल करती है और उसके बाद इस फिल्म की हैप्पी एंडिंग होती है। लेकिन रियल लाइफ में इसे प्रेरित होकर अपनी पत्नी को पढ़ाने वाले एक सफाई कर्मचारी के साथ सीधा इसका उल्टा हो गया। उनकी पत्नी ज्योति मौर्य SDM बनने के बाद अपने पति के एहसान को भूलकर आगे बढ़ गई और इस पर उनकी पत्नी का कहना था कि उनके पति काफ़ी छोटे पद पर हैं और इसलिए वो उनके लायक नहीं है और अब SDM महोदया अपने सफाई कर्मचारी पति के साथ नहीं रह सकती। नमस्कार, आप देख रहे हैं News11 Bharat Digital और मैं हूं आपके साथ निशा राय। बरेली में तैनात महिला पीसीएस अधिकारी ज्योति मौर्य और उनके पति के बीच चल रहा विवाद इन दिनों चर्चा में है। इसी बीच उनके पति आलोक मौर्य ने होमगार्ड मुख्यालय में शिकायत दर्ज कराई है। उनका आरोप है कि उनकी पत्नी का गाजियाबाद के होमगार्ड कमांडेंट मनीष दुबे से एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है। दोनों मिलकर उनकी हत्या की साजिश रच रहे हैं। शिकायत के आधार पर डीजी होमगार्ड वीके मौर्य ने प्रयागराज के deputy commandant general Santosh Kumar को मामले की जांच सौंपी है। पीसीएस ज्योति मौर्य के प्रति आलोक प्रयागराज के रहने वाले हैं। वो पंचायती राज विभाग में चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी हैं। आलोक ने शिकायती पत्र में बताया है कि उसकी उसकी शादी 2010 में वाराणसी में रहने वाली ज्योति से हुई थी। शादी के बाद पत्नी को इलाहाबाद में पीसीएस की तैयारी कराई। 2015 में वो पीसीएस में चयनित हो गई। कई जिलों में SDM पद पर तैनात रही। वर्तमान में ज्योति बरेली में तैनात है। 2015 में ही उसने जुड़वा बेटियों को भी जन्म दिया। साल 2020 में ज्योति होमगार्ड कमांडेंट के संपर्क में आई। आलोक का इसके बाद का दावा है कि दोनों के बीच तीन साल से अफेयर है। आरोप है कि ज्योति का होमगार्ड कमांडेंट से अफेयर होने के बाद आलोक के खिलाफ दहेज का झूठा मुकदमा दर्ज कराया गया। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक आलोक मौर्य ने अपनी शिकायत में व्हाट्सएप चैट का जिक्र भी किया है, जिसमें उनकी हत्या की प्लानिंग का जिक्र है। आलोक का आरोप है कि उन्होंने इस बात की सूचना प्रयागराज पुलिस को दी, लेकिन उनकी शिकायत दर्ज नहीं की गई, ना ही कोई एक्शन लिया गया। वहीं ज्योति मौर्य की शिकायत पर उनके खिलाफ दहेज उत्पीड़न का मुकदमा तुरंत दर्ज कर लिया गया। फिलहाल ये मामला होमगार्ड संगठन में चर्चा का विषय बना हुआ है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो विभागीय अधिकारियों ने बताया है कि कमांडेंट मनीष दुबे का एक महिला होमगार्ड के साथ भी अफेयर था, जिसकी शिकायत की गई थी। उसके खिलाफ लखनऊ की एक युवती के साथ आर्य समाज पद्धति से विवाह करने का भी आरोप लग चुका है। हालांकि इस पर आप क्या कहेंगे, कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहें news eleven Bharat.
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।